नमस्कार कोब्रा पोस्ट इंडेक्ट में आपका स्वाधत है और आपके साथ मैं हूं गौरफ सिंग्ग। अपनी एक्टिंग के दम पर आज वो एक बड़ा सितारा हमारे बीच से चला गया और सितारे का नाम है ओमपुरी आज सुबह साथ बजे ओमपुरी का उनके घर में ही दिल का दौरा पढ़ने से नहीं धनो गया बताया जा रहा है कि ओमपुरी की उम्र श्यासर साल थी उन्हो किमों में अपनी एक्टिंग की और उसकी एक अलग जगा भी बनाई आज के मुद्धे पर हमारे साथ विचार करेंगे विचार धिमर्श होंगे आलोक कुमार के साथ अलोक आपसे जाने के सबसे पहले तो ओमपुरी की बात है और सबसे बड़ी बात यह है कि ओमपुरी हमा इतना ताकतवर बना सकता है, इस बात को ओम पूरी ने अपने हर फिल्म में बार-बार जो है थाबित किया, उनकी पहले फिल्म घासी राम कोतवाल से उठाई है, और उनकी आखरी फिल्म तक आई है, हर फिल्म में उनका रोल चाहे सपोर्टिंग एक्टर का हो, जाहे कॉमिक के सालरों हो, विल्म का किरदार हो, सिंपैथी के हिन करने वाला अदर हो किरदार, इस अपके साथ उन्हें पूरा इंसाफ किया है जाहिर सी बात है, इनसाफ तो किया है, और यह इनसाफ परदे पर लोगों को दिखा और यही वज़ा थी, परदे पर इन्हे близ उन्पुर सराह ना मिली। लोगों नेने हमेशा सरा और ओमपुरी आखिर दिदम तक लोगों के चहिते बने रहे अपने खास तोर से करदारों को लेकर अलोग बेस्ट एक्टिंग की बात करें कि किस तरह से मजबूत अदाकाली थी इनके अभेने में जो दिखाई देती थी और एक यादगार कुछ फिल्में हैं जो एतिहास बन गई हैं कि ये काम सिर्फ ओमपुरी कर सकते थे और कोई ही कर सकता था और पूरी की जो फिल्म थी अर्धशत्य जिसमें उन्होंने आनंद विरलेकर का रोल निभाया था एक इमंदार और जुनूनी इंस्पेक्टर का रोल था रामा शेटी जो फिल्म के में गिलें थे उसको आखिर में वो मार देते हैं इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था दूसरी फिल्म थी उनकी आक्रोष जो उनकी पहली सूपर हिप फिल्म थी इसके अलावा अवार्ड मिलना तो एक बात की बात है पहला एक ओडियंस जो है वो फिल्म देखके ये तैय करता है कि आर्टिस कितना दंदार है और ओम पूरी की हर फिल्म देखके ओडियंस का यह की फिल्म के जब आप स्टार्टिंग देखेंगे स्टार्टिंग का तीन मिनट देखेंगे तो स्टार्टिंग का तीन मिनट ही देखने के बाद आपको लगेगा कि यार शांदार एक्टर रही है स्टार्टिंग के तीन मिनट में वैसी शुरुवात मैंने आज तक किसी दूसरे फिल्म की नहीं देखी है ओम पूरी स्क्रीन के सामने हैं तीन मिनट तक लगतार बोले हैं तीन मिनट तक के डायलाग को याद करके अंकट है वो वीडियो बड़ी बात है जो लाइव सेग्मेंट होता है और बहुत कम परदे पर देखने को मिलता है खास दोर से फिल्म इंडस्ट्री में जबकि मीडिया में लाइव का अलिमेंट जाता है अलोक कहा जाता है कि ठेटर के बंदे थे ठेटर से जुड़ा हुआ और यहीं वचा रही कि ठेटर ही ने बॉलिवुड में लेकर आया अपने तरफ से डायलोग बनाना बोलना उसे मोड्यूल करना वो तमाम चीज़े भी ओम पूरी करेक्टर में थी तो थेटर कहां से शुरूआ कैसे शुरूआ तुई देखिए हर्याणा में प्रात्मे खुक्षा लेने के बाद इन्होंने नेस्दी जोइन किया परिवार की माली हालत बहुँ अच्छी थी नहीं तो ऐसा हमने भी सुना है पढ़ा है अपने भी पढ़ा होगा कि इन्होंने एक धाबे तक में जो है काम किया था अपना खर्च निकालने के लिए और परिवार का खर्च निकालने के लिए एनस्दी से निकलने के बाद ये एफटी आई आई गये वहां से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद ये अपना जो है करियर बनाने के लिए बंबई आ गये फिर यहां इन्होंने अपने एक नाटि मंदली के अपना की उसके बाद कुछ दिनों के बाद इंको अपनी जो है पहली फिल्म बनी मिली जो है उसका नाम था घासी राम होतवाल उसके बाद से इन्होंने कभी पीछे मुड़के नहीं देखा एक चीज़ और आर्ट फिल्मियों को छोड़के जब यह कॉमर्शियल फिल्मों मे आएं और अभी लास्ट इंट्रिव्यू तक उनकी जो उस दौर की थी फिल्में पार, जेनसिस, सद्गती, गिद्ध, मिर्च मसाला, आरोहन, आर्ट फिल्में थी, छोटे बजट की थी फिल्में, बड़े बजट की फिल्में करने के बाद जो ओम पुरी हमेशा उस दौर क आर्ट फिल्में को मिस्स किया करते थे, वैसी फिल्में नहीं बनती हैं, हमेशा उनको इस बात का अफसोस रहा है कि कॉमर्शियल फिल्मों ने उस टाइप के आर्ट फिल्मों को रिप्लेस कर दिया, जो की फिल्में पहचान हो गए थी एक्टिंग की, और जहां आउंकी, तो क्या चाहिए एक एक्टर को चाहिए कि उसे एक्टिंग करने का मौका मिले उसे एक ऐसा किरदार मिले जिसमें वो अपने आपको दिस्टिफाई कर सके तो वो फिल्में बंदी बंद होगे थी और उसका मलाल उने आखरी दम तक रहा और सबसे बड़ी बात जैसा है कि आप पुरी एक नाइक के बाद एक कॉंट्रोवर्सी में पढ़ते जा रहे थे चाहिए उनके कोई बयान हो जाएं चाहिए कोई घरेलू हिंसा का मामला हो क्या कुछ था है सब लेकिए ओम पुरी राजनेतिक आदमी नहीं थे लेकिन उनके बयान देखके लगता है कि उनको में पहाल ऊता है अमिर खान ने जब ये कहा था कि हमारी Meat देश ठोड़ के जाना चाहती है तब भी उन्हों ने आमिर खान को अब हालिया विवाद यह हुआ जब उनों जो है फोजियों के बारे में एक बयान दिया था तो विवादों से तो उनका हमेशा गनाता रहा है अच्छा घरे लोहिंसा वाला पत्नी से मार पीट का यह क्या चक्कर था जिसमें कहा जाता है कि पत्नी कोट पहुंच गई उसने उ को पूर सीमा कपूर उनके साथ उनके नहीं पटि दोनों अलग हो गए धिर इन्हों ने दूसरी शादी की नंडिता से उनके साथ मिनए पटि छिए का उड़नाओं विकला निखि bananas लेकिर इन पत्ले के शाओं रहे पत्नी के लिए किताब लेकि यह बिलुगाता ने एसी तरह बी भी भी ने बुलानी पई और हमेशा उसे दिल में इन के लिए जगा बनी गई एक दिल्चस्फ बात यहाँ पर है कि कि इसी चैनल को तो उसमें यह कहा गया था इंट्रव्यू में कि पहले से भाविश्य वानी कर दीथी कि मेरी मौत इस तरह की होगी और मैं इस यह मेरे मनने का समय होगा. और कुछ-कुछ हुआ यह है लेखिए पहला तो अमपूरी इंटरव्यू नहीं देते थे, वहामेशा बात्चित करते थे, आप उनका इंटरव्यू देखे वहामेशा बात्चित करते थे, इंटरव्यू दिया थे उन्होंने शयाद फरवरी 2015 में, बीबीसी को इंट्रव्यू दिया था उसमें उन्होंने ये कहा था कि आप याद रखिएगा हमारे ये इंट्रव्यू मैं भी एक दिन इसी तरह चुपचाप चला जाओंगा और आप ही लोग ये ख़बर चलाएंगे कि वह पूरी का सुबह 7 बच के 22 मिनट पर निधन हो गया तो इस टाइप की बाते उनके घम所以ाद रहेंगी और वाकिया मियात करने वाली बात ही है क्योंकि जिस तरह से इनने कहा था कि मैं बीमारी से ड़ता हूँ कि बीमारी के बाद आदमी अपंग हो जाता है अपाईज हो जाता है दूसरों पर निर्भर हो जाता है मैं ऐसी बीमारी से तरता हूं, मैं मौत से नहीं तरता, क्योंकि उन्पुरी शानदार शान से जिया है और शान से ही जाएगा, वो बीमारी से जूज कर नहीं बल्कि अचानक लोगों को अलगिदा कह जाएगा, और कुछ हुआ भी ऐसा ही है, दिल का दौरा पढ़ने से अचा सवाल रह गया, कि ना कुछ इठी है, न संदेशा और कहा तुम चले गए, अलोग एक आखरी सवाल आपसे ये भी, उनके व्यक्तित की कुछ खास बातों पर गौर क्या जाए, तो क्या कुछ उनकी ऐसी खास बाते थी, बिंदास थे, बेदड़क थे, कैसा एक व्यक्तित थ कि मैं अपनी तरह के एक आम आदमी से मिल गा हूं, इस्टारडम कभी उनके सर चड़के नहीं बोला, हमेशा जमीन से जुड़े रहें, एक आम आदमी की तरह रहें, और एक्टिंग के तो उनकी जो है, काबिलियत हैं ही, आप देखिए, फिल्म इंडुस्ट्री में सब का है, ओम पूरी का कोई रिप्लेस्मेंट नहीं है, बिल्कुल अलोग, बहुत बड़ी बात है, ओम पूरी का कोई रिप्लेस्मेंट नहीं है, अच्छे शकल नहीं होते हुए भी उन्होंने दो बार बेस्ट एक्टर का अवाल जीता, बिल्कुल, नेशनल अवाल जीता, और आज भी ने एक बार उनके बारे में ये कहा था मजाकिया लहिजे में कि मुझे यकीन नहीं होता कि ओम पूरी जैसे शक्रवाला इंसान भी हीरो बन सकता है दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं तो ये बात खेर जो है मतलब हसी मजाक में कही गई थी हसी मजाक में ही ली गई ल सबसे बड़ी खूबी थी कि लोगों के बीच रहे लोगों के साथ रहे और लोगों के सामने रहे सिल्वर स्क्रीम पे हो चाहे वो 70 mm के परदे पर आए लेकिन जब जब आए जादू चला गए और लोगों के दिलों में एक बड़ी पहचान मना गए एक ऐसी पहचान जो अ इसी तक ही जबता और बहुत काम होते हैं जैसा के अलोक ने बताया है कि एक ऐसी शती है बॉलीवूड का एक ऐसे नुक्सान है जिसके कभी भरपाई नहीं हो सकती तो ओंपुरी के लिए कोब्रा पोस्कि की पूरी टीम भी तरफ से कि बहुत उनकी आत्मा की शांती के लिए दुआ करते हैं कि परिवार को उनका जो परिवार है भगवान उन्हें इस दुख को सहने की शक्ति दे और हम कामना करते हैं कि ओमपुरी हमारी बीच में नहीं है लेकिन उनके जो प्रसंचक हैं वो उन्हें हमेशा अपने दिल में ज कर दो